नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी लेके आया हूँ। यदि आप भारतीय स्टेट बैंक के मौजूदा ग्राहक हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एसबीआई ग्राहक को फ्री ग्राहकों को फ्री में दे रहा है आठ तरह की सुविधा, घर बैठे आप भी कर सकते हैं इस्तेमाल। जानिए क्या है प्रोसेस। SBI facility देश के सबसे बड़ी सरकारी bank Bharatiya State Bank SBI अपने ग्राहकों को फ्री में आठ तरह की सुविधा उपलब्ध करा रही है। इन सुविधाओं के लिए उन्हें किसी तरह का चार्ज नहीं देना होगा। इनमें सबसे बड़ी बात यह है कि एसबीआई के ग्राहक इन सुविधाओं का घर बैठे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि एसबीआई की ओर से अपने ग्राहकों को किस प्रकार की सुविधा फ्री में उपलब्ध कराई जा रही है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ घर बैठे आठ काम वो कौन कौन से हैं। पहला एक पहला काम एसबीआई के ग्राहक घर बैठे ही ऑनलाइन फंड ट्रांसफर कर सकते। दूसरा, एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते। तीसरा, चेक बुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चौथा, इनेबिल डिसेबिल यूपीआई पिन जनरेट कर सकते हैं। चौथा, टैक्स का ऑनलाइन भुगतान कर सकते हैं। पांचवा, बैंक का स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं। छठा, बिजली बिल, मोबाइल बिल, पानी बिल, पानी का बिल और किसी प्रकार के बिल का भुगतान कर सकते हैं। आठवां, घर बैठे ही नया अकाउंट भी खोल सकते हैं। दोस्तों, इसमें से सीरियल नंबर बताना भूल गया हूँ, थोड़ा चेक कर लेने का। दोस्त दोस्तों, NetBanking आप अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे दिखा देता हूँ कि NetBanking कैसे ले सकते हो आप। दोस्तों, NetBanking लेने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और वहाँ पे सब इस तरह ये मैं ओपन कर लिया हूँ। यहाँ पर ऊपर आप लिख दीजिए S B I S B I एस बी आई लिखने के बाद में आप सर्च करिए। सर्च करने पे फर्स्ट नंबर पे पहला State Bank State Bank of India लिखा हुआ है, आ गया पहले नंबर पे। इसको आप क्लिक करिए। क्लिक करने के कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में उसके बाद कुछ इस तरह से आएगा आपके पास इंटरफेस खुल के। तो यहाँ पर आपको ये लोगो दिखाई दे रहा है, लॉगिन, यहाँ पे लॉगिन को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई दे, आगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, कंटिन्यू टू लॉगिन को क्लिक करना है। कंटिन्यू को लॉगिन करने के बाद में यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, आगे बढ़ जाना है आप नीचे देखने का। तो दोस्तों आगे इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर दिया। नेक्स्ट करने के बाद में आगे आपको इस तरह का इंटरफेस खोल के आ जाएगा SBIbank का वेबसाइट। यहाँ पे आपसे मांग रहा है अकाउंट नंबर, यहाँ पे अकाउंट नंबर आप दे दीजिए। अकाउंट नंबर देने के बाद में सी I F number डाल दीजिए। उसके बाद में ब्रांच कोड डाल दीजिए। ब्रांच कोड डालने के बाद में यहाँ पे कंट्री आपको सिलेक्ट, सिलेक्ट कर लेना है। मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो बैंक में रजिस्टर है वही नंबर आपको डालना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको फैसिलिटी रिक्वेस्ट रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे आपको यही रहने देना है। फैसिलिटी रिक्वायर्ड रेट है, फुल ट्रांजैक्शन राइट कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ सबसे नीचे enter the text as show in the magic, तो मैजिक में आपको कुछ नहीं करना है। मैजिक में आपको ये कैप्चा में दिखाई दे रहा है पाँच नंबर, यही नंबर आपको यहाँ पे डालना है। जैसा अभी दिखाई दे रहा है two eight seven D two, तो ये आपके पास दूसरा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि यही रहेगा, दूसरा भी आ सकता है। तो उसके बाद में डालने के बाद में यहाँ सबमिट कर देने का। सबमिट करने के बाद में आपके पास एक ओ पी टी आएगा, ओ पी टी डाल दीजिएगा।
मोबाइल नंबर पे, रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओ पी टी आएगा। वो ओ पी टी डालने के बाद में आपका net banking, mobile net banking successful हो जाएगा, चालू हो जाएगा और आप जो भी करना चाहते हो वो कर सकते हो अपने मोबाइल से ही और घर बैठे ही। तो दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगे लगा होगा, मैं आशा करता हूँ कि अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ज़रूर ना भूलिए दोस्तों, इतना तो आप कर ही सकते हो, सिर्फ दो सेकंड का टाइम लगता है। दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।